आपने उसको लिया नहीं, इंट्राडे की बात कर रहा हूँ, तो उसको वहाँ पर नहीं लेना है। फिर फिर उसका वेट करना है, या तो वो फिर दोबारा से सौ रुपये में आए, और अगर वो सौ रुपये में नहीं आता तो उसे लेना ही नहीं है फिर, या फिर वो सौ से और दो रुपये नीचे जाए तो वहाँ पर हमारी एंट्री बन जाती है। ध्यान रखना। नमस्कार, मैं स्वागत करता हूँ आपका अपने ही चैनल पर जिसका नाम है deep search 6। सर आज बात करेंगे हम South Indian Bank की, और इस बैंक के अंदर क्या खूबियाँ हैं, क्या हमें इसके अंदर देखना चाहिए, क्या हमारा स्टॉप लॉस होना चाहिए, क्या इसकी रणनीति आगे के लिए हमारे बनेगी, उसके ऊपर भी आज हम जानेंगे। थोड़ा सा मैं आपको इंट्राडे का एक टिप्स दे दूं कि जब भी आप किसी अच्छे शेयर में करनी है ना इंट्राडे ना, अच्छे अच्छे शेयरों में करना है, और आपने जैसे सोचा कि भाई आपने एच एफ सी एल देख लिया कि भाई सौ में चल रहा है, मान लो सौ में चल रहा है, और आपने सोचा मैं इसमें इंट्राडे करूंगा, और वो आपसे चूक गया एकदम से, वो एक सौ पाँच पर मिला आपको थोड़ी देर में ही, आपने उसको लिया नहीं, इंट्राडे की बात कर रहा हूँ, तो उसको वहाँ पर नहीं लेना है। फिर फिर उसका वेट करना है, या तो वो फिर दोबारा से सौ रुपये में आए, और अगर वो सौ रुपये में नहीं आता तो उसे लेना ही नहीं है फिर, या फिर वो सौ से और दो रुपये नीचे जाए तो वहाँ पर हमारी एंट्री बन जाती है। ध्यान रखना, ये टिप्स हैं इंट्राडे के। किसी भी शेयर की तेज़ी को देखकर इंट्राडे में कभी बिल्कुल हाथ मत लगाना, वहाँ वेट करना है। जितना ज़्यादा आप शॉर्ट टर्म के लिए शेयरों में इंट्राडे के लिए वेट करेंगे उतना आपको फ़ायदा होने वाला है, और जितना लॉन्ग टर्म का आपका विषय है तो उसमें तुरंत शेयरों को जब मर्जी आप खरीद सकते हो। तो इंट्राडे में आपको अगर सौ का शेयर एक सौ पाँच में एकदम से मिल रहा है और आप चूक गए लेने के लिए और आप खरीदने वाले हो, तो वहाँ मत खरीदना, क्योंकि वहाँ पर शेयर आपका एक दिन में पाँच रुपये बढ़ा हुआ है। ज़रूरी नहीं वहाँ से एक सौ दस जाएगा, वो दोबारा आएगा, क्योंकि यहाँ बार बार मार्केट में जो लेन देन होते हैं वहाँ पर पैसे कमाने के मौके आते हैं ना, तो हमें वेट करना है। ज़रूरी नहीं अगर नहीं आया तो छोड़ दो फिर उसे, फिर वहाँ क्या करना है, हमें भूलना है, लेना नहीं है उसको ना। चलो फिर से अब बात करेंगे South Indian Bank के। सर देखो, शेयर के ऊपर मैंने सात रुपये के ऊपर भी इसकी आ, काम कर रखा है, शेयर को मैंने ले रखा है सात रुपये करीब का भी, सात आठ रुपये करीब का ले रखा है, पर अब मेरे पे इसके शेयर नहीं है। देखो सर, South Indian Bank जो है विदेशी मुद्रा का भी व्यवसाय करता है, बैंकिंग का भी काम करता है, नेट बैंकिंग में भी काम करता है, Demat Account भी खुलवाता है, म्यूचुअल फंड में भी काम करता है, लोन के लिए भी काम करता है। इस तरीके का ये बैंक है जो बेस्ट है, जो केरल स्थित एक बैंक है। देखो सर, इसकी हम बात करें, प्रमोटर इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं है, एफ आईज हो गया, डी आईज हो गया, और पब्लिक ने ही इस बैंक को चला रखा है।
एफ आईज़ की अगर हम बात करें तो इस बैंक के अंदर करीब चौदह पॉइंट अड़सठ परसेंट के इसके अंदर एफ आईज़ हैं जो अपनी होल्डिंग को कम करके बैठे हैं, और डी आईज़ इसके अंदर करीब सात पॉइंट इकसठ परसेंट के इसके अंदर डी आईज़ हैं। और पब्लिक सबसे ज़्यादा जो मैं आपको बताता हूँ वो ज़्यादा इंटरेस्ट रखती है, क्योंकि यहाँ पर पब्लिक ज़्यादा उतावली हो जाती है शेयरों खरीदने, तो उनकी जो होल्डिंग है सतहत्तर पॉइंट सत्तर परसेंट की इसके अंदर पब्लिक है। तो इस मैटर से आपको देखने को मिलेगा कि इस शेयर के अंदर कभी भी उतार चढ़ाव हो जाएंगे। इस शेयर से थोड़ा सा आपको सतर्क रहना है, क्योंकि इसके अंदर जो पब्लिक इतनी ज़्यादा है, एफ आईज़ हैं, डी आईज़ हैं सिर्फ, तो यहाँ पर इस शेयर के अंदर आपको साल में बढ़कर दिखाएगा तो अगले साल ये गिर कर दिखाएगा। अब आप कहोगे सर ऐसे आप क्यों बोल रहे हो? देखो सर, मैं किसी भी शेयर के ऊपर ऐसे वीडियो नहीं बनाता, तो मैं उसकी ना पहले एक्चुअल चीज़ें देखता हूँ। तो फिर अब मैं आपको थोड़ा चार्ट के बारे में समझा दूँ। देखो सर, जब मैंने इसके चार्ट के बारे में देखा तो मुझे दो जनवरी 2008 में ये शेयर मुझे बीस रुपये अट्ठासी पैसे करीब का देखने को मिला मिला 2008 में ये मिला जनवरी में। फिर 2009 में यही शेयर आपको चार रुपये तक आते हुए भी देखने को मिला, यानी कि एक साल पहले जो शेयर बीस रुपये अट्ठासी पैसे में 2008 को था और अगले साल 2009 में सबके पैसे खाते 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 ये शेयर चार रुपये करीब आ गया। यहाँ पर ये समझ गए आप कि एक बार शेयर बढ़ता है, अगले साल गिरता है, ये नियम समझ में आ रहे हैं। फिर दूसरा इसका अगर हम डाटा देखें, 2009 में इसने गिर के दिखा दिया। फिर 2010 में ये शेयर पहले जहाँ बीस रुपये की इसने उछाल मारी थी 2008 में, तो ये इसने 2010 में पच्चीस रुपये तक बढ़कर इसने शेयर ने दिखाया। तो यानी कि एक साल गिरा, एक साल बढ़ा, फिर एक साल गिर के इसने दिखाया। तो अब इसने जो शेयर ने 2010 में पच्चीस रुपये तक का आपको हाई बनकर दिखाया। फिर यही शेयर आपको, ये शेयर बाद में गिरते गिरते अट्ठारह रुपये करीब का ये शेयर आ गया। बाद 2014 में ये शेयर आपको उनतीस रुपये करीब जाकर दिखाया। उसके बाद इसने अगले साल आपको पंद्रह रुपये का लो भी दिखा दिया। यानी कि शेयर एक साल बढ़ता है, अगले साल घटता है, फिर दो साल बढ़ता है, फिर अगले साल गिर जाता है। यानी कि इसकी ये चीज़ें चलती जा रही है। इसमें क्या हो रहा है, इसमें जनता का पैसा इस तरीके से ख़त्म भी होता जाता है, ये आपको समझना है। फिर 2017 का मैं इसका अगर डाटा देखूं तो वहाँ पर शेयर ने 2017 में शेयर इकतीस रुपये सत्तर पैसे का हाई मारा। फिर उसके बाद धीरे धीरे गिरते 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 शेयर पता कितना गया था सर, चार रुपये नब्बे पैसे। यानी कि जो शेयर 2008 में बीस रुपये का था, 2009 में चार रुपये का उसने हाई दिखाया, उसके बाद उसने उनतीस इकतीस के भी हाई हाई दिखा दिया। उसके बाद फिर घूम के वो 2009 की स्थिति में आ गया जो चार रुपये नब्बे पैसे का था। साल बीतते गए, शेयर ने उतार चढ़ाव करते गए। तो यहाँ से क्या होना है, इस शेयर में बहुत कम शेयर रखने हैं इसको आपके। बहुत से लोग नहीं बताएंगे, मैं आपको मैं आपको बहुत सच्चाई वाली चीज़ें बता रहा हूँ। तो इस 2023 से 24 में इस शेयर ने आपको अच्छी रंगीनता भी दिखाई है। पिछले जो हमने इसके चार्ट देखा वहाँ पर इसमें काफ़ी उतार चढ़ाव हैं और वो बड़े-बड़े उतार चढ़ाव हैं जिसके अंदर हम ट्रैप भी हो सकते हैं। क्या ये कहानी दोबारा से फिर दोहरा सकता है? तो सर दोहराने को तो कुछ भी हो जाएगा। एफ आईज और डी आईज और पब्लिक की चीज़ें चल रही हैं इसके अंदर, तो कभी भी इसके अंदर हम ट्रैप हो जाएंगे। पर काम जो भी इस बैंक का है बहुत बेस्ट है, पर वो लंबी विधि के साथ हमें देखना चाहिए। अभी शेयर बत्तीस रुपये करीब का शेयर चल रहा है सर, ये भी आप समझ कर चलना। दिसंबर 2020 में इस शेयर ने 1812 करोड़ रुपए की सेल की थी और बानवे करोड़ का लॉस किया था। पिछले आठ क्वार्टरों से कंपनी निरंतर प्रॉफिट कर रही है, ये कंपनी की एक बेस्ट चीज़ है। कंपनी की दिसंबर 2023 की अगर हम सेल देखें तो वो करीब दो हज़ार एक सौ चौरासी करोड़ रुपए की कंपनी ने 2023 में सेल की और करीब और करीब 305 करोड़ रुपए का कंपनी ने प्रॉफिट किया था। कंपनी ने बावन सप्ताहों में हमें जो हाई दिखाया वो करीब ने छत्तीस रुपये नब्बे पैसे का हाई और बारह रुपये साठ पैसे का लो भी दिखा रखा है, जो इसी दौरान इसके अंदर हुआ है। यानी कि कंपनी के अंदर काफ़ी उतार चढ़ाव हो रहे हैं। सारी चीज़ों को आपको समझने की चीज़ें ये हैं कि कंपनी के ऊपर अभी कर्जा भी अगर हम देखें तो वो भी आप समझ लो, कंपनी के ऊपर कर्जा अट्ठानवे हज़ार चार सौ पैंतालीस करोड़ रुपए करीब का कंपनी के अंदर कर्जा है। और अगर हम इसकी भंडार देखें, रिजर्व देखें तो कंपनी के अंदर करीब छः हज़ार चार सौ पैंसठ करोड़ रुपए करीब का इसके अंदर भंडार है और अट्ठानवे हज़ार करोड़ रुपए करीब का इसके अंदर कर्जा है। तो ये भी आपको समझना है, है ना। और अगर इसकी हम देखें भाई इसकी शाखाएं कितनी है, तीस मार्च 2023 तक 26 राज्यों में और करीब चार केंद्र शासित इसके जो शाखाएं यानी ब्रांच देखने को मिली, बैंक देखने को मिले, वो करीब 948 इसकी ब्रांच है और करीब 1304 इसके एटीएम हैं इंडिया में। तो यहाँ से कंपनी का विस्तार बहुत बेस्ट है। पर मैंने आपको ये एक चीज़ बताई, कंपनी देखो बहुत अच्छी है, कंपनी की सेल्स अच्छी है, कंपनी का व्यापार अच्छा है, कंपनी विदेशी मुद्रा में भी वर्क करती है, ये सबसे बेस्ट चीज़ है। साउथ की तरफ से काफ़ी लोग बाहर की तरफ भी अपना आ, काम करने जाते हैं, वहाँ से पैसा भी वो भेजते हैं। तो इन सारी स्थिति को अगर हम देखें, सेल्स को भी देखें, प्रॉफिट को भी देखें, कंपनी जानदार बनी हुई है। पर मैंने एक चीज़ इसके अंदर देखी है, उतार चढ़ाव। और अगर कंपनी पिछले कई बार से प्रॉफिट भी कर रही है तो फिर इतने तगड़े तगड़े उतार चढ़ाव क्यों है इसके अंदर ना? तो इससे क्या समझ में मिलता है? इससे समझ में मिलता है इसमें हम ट्रैप भी हो सकते हैं और कम से कम शेयर लेकर बैठने, अगर बैठना है। देखो सर, आपको लोग बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बता देंगे, लाजमी है वो सारी चीज़ें हैं, पर हमें खुद को जो संभाल के आगे बढ़ना है वो भी तो हमें आना चाहिए ना सर। तो उस वजह से मुझे ये लग रहा है जो इसके चार्ट पैटर्न दिखा रहा है। देखो सर, अब मैं आपको इसके अंदर ना स्टॉप लॉस भी बता दूं, छब्बीस रुपये करीब इसके अंदर स्टॉप लॉस बन रहा है। वैसे तो है इसका सत्ताईस अट्ठाईस रुपये, लेकिन हम छब्बीस रुपये लेके बनेंगे। कभी कभी क्या होता है, उनतीस का अगर स्टॉप लॉस है तो शेयर छब्बीस तक भी आ जाता है। तो छब्बीस का स्टॉप लॉस लेकर इसके अंदर इसके अंदर चलना पड़ेगा इस बैंक के साथ सर। कंपनी ने राइट इशू की भी घोषणा कर दी है, चार शेयरों के बदले एक शेयर राइट इशू का दे रही है और वो बाईस रुपये करीब का शेयर होगा। तो कंपनी का राइट इशू भी आ गया है ना। तो बत्तीस रुपये कंपनी का शेयर चल रहा है। और चार्ट पैटर्न देखकर थोड़ा सा समझने वाली चीज़ें हैं, ग्रोथ की तरफ बैंक है और इतना उत्साहित इस बैंक के अंदर नहीं होना है कि आप अपनी सारी की सारी चीज़ें एक ही चीज़ों के अंदर झोंकें, है ना। तो ये डाटाओं के अनुसार जो चीज़ें दिख रही हैं, जैसे कि चार्ट पैटर्न हो गया, शेयर होल्डिंग पैटर्न हो गया, कर्जा हो गया, फिर इतना ज़्यादा उतार चढ़ाव हो गया, सारी स्थिति को आपको भांपना है। मेरे हिसाब से ये शेयर अगर सौ रुपये हमारे पास हैं तो करीब दस रुपये का इन्वेस्टमेंट बन रहा है और नब्बे रुपये हमें बचा के रखने हैं। समझने वाले समझ जाएंगे, नहीं समझने वाले खुशियों में घूमेंगे और चार्ट पैटर्न देखकर अंदाजे लगाने वाले सक्सेस की सीढ़ी ज़रूर चढ़ेंगे, क्योंकि कुछ भी चीज़ें, बीती हुई चीज़ों को एनालाइज करना ये आगे की दिशा हमें दिखाता है। देखो सर, ये चीज़ें मैंने आपको क्यों बताई कि इस तरीके से चीज़ें हैं। अगर शेयर बीस रुपये में जाकर पंद्रह आता तब भी बेस्ट था, कोई शेयर बीस में जाकर चार में आए, ये नहीं मुझे भाप रहा है। कोई शेयर उनतीस में जाकर फिर चार रुपये नब्बे पैसे आए, ये मुझे नहीं जच रहा है। इतने बड़े बड़े गिरावट नहीं होती है कभी भी, ये ध्यान रखना आप। तो सारी स्थिति को आपको भापना पड़ेगा। और जिस तरीके से इसका राइट इशू आ रहा है बेस्ट है, और कंपनी 1750 करोड़ रुपए इस तरीके से जुटाने की चीज़ों के साथ है। कंपनी के साथ आपको लंबे समय के लिए अगर आप दोगे तो बेस्ट होगा, क्योंकि सेल्स में ग्रोथ हो रही है कंपनी की, है ना। तो सारी स्थितियों को आपको जांच कर चलना पड़ेगा। मेरा एक दूसरा चैनल है जिसके अंदर मैंने कल आपके लिए वोडाफोन आइडिया अडानी विल्मर पर वीडियो बनाई है, जिससे जिस चैनल का नाम है sarthak bazar se, कृपया एक बार उसे भी आप देख लेना। मेरा इंस्टाग्राम आ गया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे आपसे नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।